इस वीडियो में हम देखेंगे ख्याति कंपनी के K T C two two control panel में ऑन Timer Off Timer का सेटिंग कैसे की जाती है। सबसे पहले आपको पंप को मैनुअल मोड में रखना है और मोटर ऑफ करनी है। उसके बाद सेटिंग का स्विच प्रेस करके रखना है जब तक डिस्प्ले के ऊपर सेट नहीं आ जाता। उसके बाद यहाँ पे ओसी शो होगा। उसके बाद आप रेड बटन प्रेस करोगे तो ओ एन टी आ जाएगा। ओ एन टी मतलब ऑन Timer. ये सेट करने के लिए आपको सेटिंग का बटन प्रेस करना है। उसके बाद बाय डिफ़ॉल्ट ये Timer ऑफ होता है। अगर आपको थर्टी मिनट से सेव करना है तो आप रेड बटन प्रेस करते हो तो वैल्यू इंक्रीज़ हो जाती है और ग्रीन बटन प्रेस करते हो तो वैल्यू कम हो जाती है। जैसे अभी यहाँ पे तीस मिनट सेव करना है तो ये तीस थर्टी पे आने के बाद मैं सेटिंग का बटन प्रेस करूँगा तो वो ऑन Timer सेव हो जाएगा। अगर आपको Off Timer सेव करना है, सेट करना है तो ओ एफ टी आने के बाद सेटिंग का बटन प्रेस कीजिए तो बाय डिफ़ॉल्ट ये Timer भी ऑफ होता है। अगर आपको चेंज करना है तो रेड बटन से आप उसको इंक्रीज़ कर सकते हो, ग्रीन बटन से उसको डिक्रीज़ करते हो। अगर मुझे जैसे अभी मैं यहाँ पे दस मिनट उसको सेट करता हूँ तो वैल्यू आने के बाद आपको सेटिंग का बटन प्रेस करना है तो डिस्प्ले के ऊपर एक्सेप्ट आ जाएगा। उसके बाद आपको सेटिंग मेनू से बाहर आने के लिए एस्केप आ जाएगा, तो उसके बाद सेटिंग का बटन प्रेस करना है तो ये सेटिंग मोड से बाहर आ जाएगा। जब आप दोनों भी Timer, ऑन Timer और Off Timer दोनों भी सेट करते हो तो वो एज अ Cyclic Timer काम करता है। मतलब जैसे मैंने अभी यहाँ पे थर्टी मिनट्स और टेन मिनट्स रखा है, तो जब भी मोटर स्टार्ट हो जाएगी तो वो थर्टी मिनट्स ऑन और टेन मिनट्स ऑफ रहेगी।